देश दुनिया साहित्य या समाज, जहाँ होती है हर मुद्दे पर बात। विचार है, विमर्श है, हल है, निष्कर्ष है, हर सवाल का हाजिर है जवाब। जिससे जुड़ा है परंपरा संस्कृति, samprati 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 samprati.
नमस्कार, मैं हूँ रवि प्रकाश और यह कार्यक्रम है samprati. परीक्षाओं का मौसम है और जिन घरों में बच्चे परीक्षाओं में अपीयर हो रहे हैं, चाहे वो टेंथ की परीक्षाएँ हों या ट्वेल्थ की, उन घरों का अलग ही माहौल है, क्योंकि बच्चे तो थोड़े चिंतित रहते ही हैं कि उनके उनका एग्ज़ाम अच्छा जाए, वो अच्छा अचीव करें, अच्छे मार्क्स आ जाएं। पेरेंट्स का अलग प्रेशर है <laughs> बच्चों के ऊपर और पेरेंट्स के ऊपर भी खुद का प्रेशर है। तो ले देखिए पूरा माहौल जो है ना परीक्षाओं वाला हो गया है। हर घर में बच्चे हैं और हर घर में परीक्षाएं हैं। तो ये तो है बोर्ड की बात। इसके साथ ही जो बच्चे, क्योंकि आज के ज़माने में हर बच्चा ट्वेल्थ की परीक्षा के साथ साथ ये भी तय कर चुका होता है कि उसको आगे क्या करना है ट्वेल्थ के बाद। वो लॉ पढ़ेगा, वो इंजीनियर बनेगा, वो डॉक्टर बनेगा या वो कॉमर्स पढ़ेगा, साइंटिस्ट में क्या बनना है वो उसके मन में होता है। तो इस वजह से भी तैयारियां उनकी अलग तरीके से होती हैं, वो उसकी तैयारी करते हैं। ज़्यादा फोकस जो चलन है वो हम जैसे शहरों में जहाँ रांची में बैठ के बात कर रहे हैं वहाँ मेडिकल और इंजीनियरिंग की के कोर्सेज़ की कि भाई अधिकतर बच्चे चाहते हैं कि या तो इंजीनियर बन जाएं या फिर डॉक्टर बन जाएं। तो कुल मिला के इस तरीके का माहौल हमारे समाज में अभी है। इसलिए आज के कार्यक्रम में हम बात करना चाहते हैं परीक्षाओं पर और ख़ासकर मेडिकल और इंजीनियरिंग की जो तैयारी जो बच्चे कर रहे हैं जेईई की या फिर नीट की, आ, उनको कैसे हम सपोर्ट कर सकते हैं अपनी बातचीत से इस पर। तो आज के कार्यक्रम में अगले आधे घंटे तक हमको बात करनी है मेडिकल इंजीनियरिंग की परीक्षाओं पर। इस पर बात करने के लिए हमें खास मेहमान को बुलाया है और स्वागत करते हैं सुधांशु जी का, जो जाने माने करियर काउंसलर हैं और पहले भी हमें समझा चुके हैं कई बार हम लोगों ने खासकर मेडिकल के बच्चों के लिए इनसे जानकारियाँ ली हैं और इंजीनियरिंग पर भी बात की है।
नमस्कार।
तो सर आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
नमस्कार।
अभी क्या करें बच्चे, अभी जो माहौल है ट्वेल्थ भी देना है और <laughs>
पेरेंट्स और बच्चों दोनों के लिए एंजाइटी है।
वही ना।
तो अब क्या है कि अभी आ, सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि आ, अगर नीट की बात करें तो नीट की एप्लीकेशन अभी फिल हो रही है और इस बार एप्लीकेशन फॉर्म भरने में भी काफ़ी चेंजेज आया है। तो खैर एप्लीकेशन फॉर्म भरना तो प्राइमरी चीज़ है, बच्चे कैसे भी कर ही लेते हैं और लास्ट डेट भी बहुत पास है, अब next month ninth of March को क्लोज हो जाएगा। तो उसके पहले पहले तो एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर लें और बच्चे को साथ में और एक चीज़ है, प्लस टू का एग्ज़ाम भी चल रहा है, जो अपेयरिंग वाले बच्चे हैं तो उनके लिए भी काफ़ी बड़ा एंजाइटी है। आ, लेकिन मेरा ये मानना है कि अभी बच्चे को ये करना चाहिए, आ, पहले प्लस टू को भी साथ में फोकस करना चाहिए, जो प्लस टू है, जो पहले से पास आउट बच्चे हैं उनको ये प्लान करना चाहिए कि अब चूँकि कम टाइम में जितना एमसीक्यू सॉल्व कर सकते हैं और कुछ लिमिटेड, कुछ लिमिटेड, ऐसा नहीं है कि अब हम चाहेंगे फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायो, और जो इंजीनियरिंग के बच्चे हैं मैथ्स इंजीनियरिंग का तो एग्जाम ऑलरेडी चल रहा है जेई का, तो मैं ये मान के चलता हूँ कि अभी कुछ उनको एमसीक्यू जो सॉल्व करना है कुछ लिमिटेड क्वेश्चंस सॉल्व करने चाहिए, या जिनका जो पोर्शन सपोज फिजिक्स है अलग, केमिस्ट्री है, बायो है, बायो में दो पार्ट्स हैं, बॉटनी है, जूलॉजी है, तो शायद कुछ बेहतर कर पाएंगे। और अभी है जो टाइम है उसका यूटिलाइज अच्छे से करें।
एक बार समझाइए कि क्या क्या बदलाव हुआ नीट वाले फॉर्म को भरने में।
जी, अभी जैसे नीट के जो एप्लीकेशंस थे, पहले क्या होता था, नॉर्मली आप साइट पे जाएंगे, एनटीए के साइट पे और लॉगिन करेंगे, अप्लाई कर लेंगे। अभी क्या है, आपको आधार कार्ड, आधार कार्ड जो आपका मस्ट है, अगर आप अप्लाई करते हो तो आपका आधार मोबाइल से लिंक्ड होना चाहिए, पहला है। और दूसरा तरीका है आपका डिजी लॉकर, जैसे आधार अगर लिंक होगा तो डिजी लॉकर में आप सीधा सीधे आपका क्या होगा कि बच्चा का अपडेट हो जाएगा, तो आप एप्लीकेशन में ज्वाइन कर पाएंगे। दूसरा है बच्चा का या तो पैन कार्ड बना होना चाहिए। तो इन सब चीज़ों को पेरेंट्स के लिए बड़ा अभी पेचीदा है कि थोड़ा सा उनके लिए परेशानी है, तो सबसे पहले ये प्रयास करें जिन्होंने एप्लीकेशन फिल कर लिया है उनके लिए ठीक है, जिन्होंने नहीं किया है वो बच्चे को मोबाइल और आधार कार्ड से लिंक करा दें, जिससे कि अप्लाई कर पाने में उनके लिए सुविधा हो। दूसरा है मैन्युअली कोशिश करें कि एप्लीकेशन जो फिल करें उसको दो तीन बार चेक करें, कहीं कोई मिस्टेक ना हो। हालांकि वो उसके लिए एडिटिंग ऑप्शन भी खोलेंगे तो वहाँ पे भी जाके आप सुधार कर सकते हैं।
एडिटिंग ऑप्शन में जाके सुधार कर लें।
जी, पहले ऐसा नहीं था, लेकिन अभी फिर ऑप्शन आया है तो सुधार कर सकते हैं।
और जो जेई का होना है दूसरा सीजन, इनके बच्चों को क्या करना चाहिए?
हाँ, तो वैसे बच्चों को देखिए, अब तो जेई के बच्चों को ऑलरेडी पता लग चुका है पहले एग्जाम देके कि क्या कंडीशंस हैं, तो उनको अब जो है ये देखना चाहिए कि हम बेस्ट इंस्टीट्यूशन के लिए अभी से जो है अपना मैथ्स और फिजिक्स पे तो फोकस करना ही है, साथ में केमिस्ट्री पे भी करना है, और एंजाइटी ना लें, जो बेहतर होगा, और खूब ढेर सारी मेहनत करें, एमसीक्यू जितना सॉल्व करें उतना उनके लिए अच्छा होगा।
अच्छा, जनरली क्या होता है कि बच्चे कहते हैं कि नहीं हमारा तो बोर्ड भी है, अब बोर्ड में अच्छा मार्क्स लाना है, उसमें अचीव करना है, और फिर नीट या जेई भी है, तो ये कैसे सामंजस्य बिठाएं?
हम्म, जी। देखिए, अगर हम बात करें तो आप बोर्ड के एग्ज़ाम देते हैं तो फिजिक्स सेम, लगभग सब्जेक्ट सेम होता है, ठीक है, थोड़े कुछ एक दो सब्जेक्ट्स अलग होते हैं, तो हमको कोऑर्डिनेशन ऐसे बैठाना है कि आपने अब तक जो प्लस टू का प्रिपरेशन किया उसमें जो फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायो है, अगर वहाँ आप रिवीजन करते हैं तो आपको ये बेनिफिट यहाँ भी मिलता है।
तो ये बेनिफिट आपको यहाँ भी मिलता है। तो आपको बैलेंस ऐसे करना है कि अगर सपोज की मान के चलिए आप बायो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, एक तो कंपटीशन के लिए जो एग्जाम्स के लिए वो आपको प्रायोरिटी है कि आपको सबसे पहले तो पास करेंगे प्लस टू, तभी आगे आप कुछ कर पाएंगे। तो सामंजस्य बिठाने के लिए इधर एमसीक्यू सॉल्व करें, क्योंकि आपने जो थोड़ा थोड़ा टाइम का कोऑर्डिनेशन बिठाना पड़ेगा। जैसे आज सपोज कि आपका अगर बायो का नेक्स्ट एग्जाम है फॉर एग्जाम्पल प्लस टू का, और इधर भी है, तो आप यहाँ थोड़ा टाइम निकाल करके आधा आधे घंटे का, जैसे आपको आपके पास ट्वेंटी फोर आवर का टाइम है, एग्जाम भी देना है, वापस आना है घर, तो उसको कोऑर्डिनेशन बिठाने के लिए कम से कम कोशिश करें कि every day one one hour तीनों सब्जेक्ट रिवीजन करें और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन।
अच्छा, और ये भी होता है कि कई बार देखते हैं कि बच्चे जो हैं, जैसे मेरा ही बेटा है कि एग्ज़ाम के समय खूब ज़्यादा पढ़ रहे हैं, भाई हम तो बहुत पढ़ रहे हैं, ठीक है, सो नहीं पाए, तनाव में ही हैं, और कुछ बच्चे जो है बड़ा रिलैक्स रहते हैं। तो ईजी वे क्या है, कैसे रहना चाहिए?
देखिए, बच्चे के लिए इजी वे वो होता है जैसे जो लास्ट ईयर का बच्चा जिसका कि अभी जिसने एडमिशन नहीं ले रखा है, उनके पास डेफिनेटली टाइम ज़्यादा होता है। आ, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो बच्चा लास्ट ईयर अब तक का उसने आ, मान के चलिए अच्छा नहीं किया तो अच्छा नहीं करेगा, और जो प्लस टू अभी कर रहा हो वो बच्चा टॉप नहीं कर सकता, वो भी टॉप कर सकता है। डिपेंड ये करता है कि ये पूरे एक साल में उसने कैसे स्टडी की, क्योंकि आप कोई भी एग्ज़ाम देते हैं तो जस्ट एग्ज़ाम से पहले आप पढ़ाई उसकी तैयारी नहीं करते हैं, प्रिपरेशन आपका पहले अभी रिवीजन होता है, तो आप रिवीजन जितना ज़्यादा से ज़्यादा करें, क्योंकि प्लस टू की पढ़ाई तो आपने ऑलरेडी एक साल पहले कर लिया, अब तो आप सिर्फ रिवीजन कर रहे हैं और एग्जाम दे रहे हैं, तो पास तो कर ही जाएंगे, ठीक है, इस टारगेट से आप पढ़ाई कर रहे हैं। लेकिन आपको साथ में अगर मेडिकल का भी जुनून है कि मुझे इसी साल अच्छा करना है, तो फिर उसके लिए आपको कम से कम अभी रिवीजन है जितना सेट बना लें, मतलब हर दिन कोशिश करें कि एक टाइम अगर आप आज नहीं कर सकते हैं तो एक, एक वीक का रूटीन बनाएं कि आज फिजिक्स, कल केमिस्ट्री, परसों बायो। तो क्या होगा कि आपका कंपटीशन का भी प्रिपरेशन होता रहेगा और एग्जाम भी चलता रहेगा, तो आप अपने आप को बैलेंस कर पाएंगे।
अच्छा, एक चीज़ और है कि जो बच्चे नीट की तैयारी करते हैं उनको लगता है कि नहीं हमारा स्कोर काफ़ी दबाव है, कितना स्कोर आएगा तभी उनको अच्छा कॉलेज मिलेगा, अदरवाइज़ फिर उनको प्राइवेट कॉलेज की तरफ जाना पड़ेगा, इसमें खर्च काफ़ी होता है।
जी जी जी
तो नीट के लिए स्पेशली जो लड़के या लड़कियां जो तैयारी कर रहे हैं नीट की, उनको किन किन चीज़ों को फोकस करें लास्ट मोमेंट पे, क्योंकि अब तो उनके पास टाइम नहीं है, अब तो फॉर्म भरेंगे और फिर एग्जाम देंगे।
जी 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 तैयारी के लिए उनको सबसे पहले तो दो तीन चार चीज़ों पर फोकस करनी चाहिए। पहला यह है कि अगर आपको जैसे ऐसे लगता है, चूँकि आप टेस्ट सीरीज़ देते हो, जब सेवन ट्वेंटी के पेपर्स होते हैं उसमें आपको कितना मार्क्स आ रहा है अभी, तो अभी सपोज मान लो फिजिक्स आपका कैसा है, केमिस्ट्री कैसा है, बायो कैसा है। अगर आपको ये लगता है कि फिजिक्स मेरा टफ है और उसमें कम स्कोर आ रहे हैं, क्योंकि अभी जो टेस्ट सीरीज जहाँ भी आपने ज्वाइन कर रखा है, तो आपको सबसे पहले ये फोकस करना है, क्योंकि आप सोचेंगे कि दो सब्जेक्ट से हम ठीक कर जाएं तो ये नहीं होगा, आपको तीनों ही सब्जेक्ट को बैलेंस करना होगा, तभी अच्छे स्कोर आएंगे, सिक्स हंड्रेड प्लस आएंगे। और अभी क्या हो गया है कि लास्ट ईयर से आप कंपेयर करें तो बच्चे बहुत हैं, भीड़ बहुत है, स्कोर भी अच्छे होने चाहिए, तभी अच्छे कॉलेज के ऑप्शन आपके पास मिलते हैं। तो सबसे पहले ये करना है पेरेंट्स को या बच्चे को, पेरेंट्स को तो सबसे पहले बच्चे को <laughs> कूल रखना है कि भाई टेंशन मत लो और जो भी होगा बेहतर करो। और बच्चा को ये करना है कि तीनों ही सब्जेक्ट को प्रॉपर वे में प्रिपरेशन करना है। अब जैसे मैं अगर अपने स्टाइल में बताऊँ तो मैं ये बोलूँगा कि फिजिक्स को अगर आप फर्स्ट हाफ में कंप्लीट करते हैं, सेकेंड हाफ में आप केमिस्ट्री कर लीजिए, नेक्स्ट डे आप क्या कर लीजिए, बायो कर लीजिए फर्स्ट हाफ, इसके बाद उसके बाद सेकेंड हाफ में फिर फिजिक्स रिवीजन कीजिए आप। तो ऐसे अगर आप बैलेंस करते हैं तो शायद आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं।
अच्छा, एक चीज़ और है, आजकल के दिनों में चलन बढ़ा है कि एक तो है कि भाई कोचिंग तो आपको लेना ही पड़ता है सपोर्ट, अदरवाइज़ पास करना काफ़ी मुश्किल होता है।
जी जी जी।
और दूसरा ये कि कई बार नॉन स्कूलिंग की बात होती है कि नहीं हम स्कूल में बच्चों को डाल दें या नॉन स्कूलिंग करा दें, शायद नॉन स्कूलिंग कराएंगे तो ज़्यादा फोकस्ड होकर पढ़ाई कर पाएंगे इंजीनियरिंग की या मेडिकल की एंट्रेंस टेस्ट की।
हम्म।
तो क्या करना चाहिए, क्या अच्छा तरीका है?
देखिए, मैं नॉन स्कूलिंग की सलाह तो नहीं दूंगा, चूँकि नॉन स्कूलिंग में अगर आप बच्चा सपोज कि आप घर में प्रिपरेशन करता रहेगा और घर में प्रिपरेशन करता रहेगा बच्चा, तो फिर सबसे बड़ी परेशानी ये आएगी कि अगर उसको मान के चलिए कोई टीचर्स, क्योंकि स्कूलिंग में आप जब करते हो तो कहीं ना कहीं आपके सब्जेक्ट पे आपको फोकस किया जाता है, तो कोई भी फैकल्टी जो होती है आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा ही होता है। नॉन स्कूलिंग करते हो तो आप एक कल्चर नहीं डेवलप कर पाते हो। आपका क्या होता है, आप घर में रहते हैं, कोचिंग जाते हैं, वापस आते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें छूट जाती हैं। तो मेरा जो सजेशन होगा कि आप नॉन स्कूलिंग ना करें, आप स्कूल में ही ज्वाइन करें और स्कूल के साथ बैलेंस करना पड़ेगा आपको।
अच्छा, और अब ये समझाइए कि बोर्ड की परीक्षाओं के बाद, जैसे बोर्ड का एग्ज़ाम तो हो गया और ऐसा बहुत कम ही होता है कि किसी ने इसमें जेईई में या नीट में काफ़ी मार्क्स लिया बोर्ड में स्कोर नहीं हुआ, ऐसा नहीं होता है प्रायः।
जी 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 जी
लेकिन लोग कहते हैं कि ठीक है भाई बोर्ड में भी स्कोर होना चाहिए, उसमें स्कोर होना चाहिए।
जी।
जो स्कोर करने के बाद बोर्ड के एग्ज़ाम्स में जब वो अपीयर होते हैं जेईई के लिए या या फिर नीट के लिए, तो उस वक्त में माने बोर्ड और उस एग्ज़ाम के बीच का जो पीरियड है, उस पीरियड में बच्चे का रूटीन कैसा होना चाहिए, किस तरीके का खान पान होना चाहिए, क्या कुछ फोकस उनको करना चाहिए ताकि वो अच्छा परफॉर्म कर पाए?
मेडिकल के लिए जी। करेक्ट। देखिए, सबसे अच्छा सवाल आपने पूछा है कि बच्चे को इस बीच को कैसे बैलेंस करना चाहिए। सबसे पहला जो है कि उनको टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट ये है कि आप अगर हम फूडिंग स्टाइल की बात करें तो आप पहले थोड़ा डाइट ज़्यादा ले लेते हैं, कम ले लेते हैं, तो अभी कम से कम एटलीस्ट छोटा छोटा मील लें जिससे कि आपको मतलब आपको थकान फील ना हो, आप आराम से कंफर्टेबल रहें और आराम से पढ़ाई कर पाएँ। तो बैलेंस करने के लिए क्या है कि देखिए, आप एग्ज़ाम्स को बैलेंस, एग्ज़ाम्स और इन दोनों एग्ज़ाम्स दोनों अलग अलग टाइप के चीज़ हैं, आ, लेकिन फिर भी हम क्या कर सकते हैं कि आपका जो एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ हैं, जैसे आप कोई अभी खेल कूद में टाइम दे रहा है, कोई मूवी देखने में दे रहा है, कोई टीवी देखने में दे रहा है, कोई गॉसिप करने में दे रहा है, तो इन सब चीज़ों को अवॉइड करें और कोशिश करें इवन सोशल मीडिया से दूर रहें। यूट्यूब हो, फेसबुक हो, चाहे ट्विटर्स हो, कुछ भी हो, बच्चे को इन सारी चीज़ों से दूर होना चाहिए। अभी बस एक ही फोकस है कि जो मेरा मेन सब्जेक्ट है और उसको कंप्लीट करें ताकि मेरा बेहतर से बेहतर तरीके से एग्जाम हो पाए।
हाँ, ये सोशल मीडिया का डिस्ट्रैक्शन काफ़ी ज़्यादा है।
हाँ, सोशल मीडिया से दूर रहना चाहिए।
लोगों को लगता है चलिए हमने तो बात कर ली, इससे तुमको फ़ायदा हो रहा है, हमने व्हाट्सएप पे चैट किया है और हमको कोर्स की बात हो रही है, <laughs> वो कोर्स से कब डाइवर्ट हो गई चले जाते हैं आप दूसरी तरफ, उसका ख्याल नहीं रहता।
सही बात। जी जी
अच्छा, अब ये समझाइए कि जब परीक्षाएं हो जाती हैं
जी।
मेंस वाली या फिर नीट वाली, उसके बाद जब काउंसलिंग का प्रोसेस आता है तो काउंसलिंग के प्रोसेस में कैसे पार्टिसिपेट बच्चा करे, कैसे तैयारी करे ताकि उसको जो कॉलेज चाहता है उसको मिल जाए, मतलब जो जितना मार्क्स उसको आया है उस मार्क्स का रिवार्ड उसको मिल जाए, ऐसा ना हो जाए कहीं उसमें दिक्कत हो जाए।
जी। देखिए मेन क्या होता है कि जब रिजल्ट पब्लिश हो जाता है, बच्चे को तो देखिए एग्जाम देने के बाद ही पता चल जाता है कि कितना क्या स्कोर हो रहा है, तो आप कंपेयर करते हैं, लेकिन कभी भी ये कंपेयर नहीं करना चाहिए कि लास्ट ईयर का कट ऑफ इतना था, उसके लास्ट ईयर का इतना कट ऑफ था तो मेरे को ये सीट मिल जाएगी।
हाँ, क्या है।
सबसे पहले अगर आपका जो भी स्कोर आता है तो आपको स्कोर से ये पता चल जाता है, अगर 600 प्लस का स्कोर है तो डेफिनेटली आप प्लान करेंगे कि गवर्नमेंट कॉलेज मिले, फाइव एटी सेवेंटी से ही लोग टारगेट ले लेते हैं। तो अब क्या होता है, आपका स्कोर है उसके अकॉर्डिंग अगर मान लीजिए आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की थोड़ी भी पॉसिबिलिटीज है तो उसका एक प्लान बनाना चाहिए। अगर लगता है कि सरकारी कॉलेज हमें नहीं मिल पाएगा और हमें प्राइवेट में एडमिशन ले सकते हैं इस साल, ईयर लूज़ नहीं करना है, तो उस कंडीशंस में आपको हर स्टेट के जो बेस्ट कॉलेज हैं उसको देखना चाहिए, कहाँ ओपन स्टेट है, कहाँ ओपन नहीं है वो देखिए, फीस किसका कम है, फैकल्टी कहाँ अच्छा है, कौन सा एम सी आई रिकॉग्नाइज कॉलेज है, तो इसकी एक लिस्ट बना लीजिए। तो उससे क्या होगा कि काउंसलिंग के समय आपको थोड़ी सुविधा होगी, आप आसानी से उसको बैलेंस कर पाएंगे।
कई बार और कई बार पेरेंट्स भी ये चाहते हैं, बच्चे भी चाहते हैं कि भाई हमारा ईयर लूज़ ना हो, तो प्राइवेट कॉलेज की तरफ जाते हैं।
जी।
तो प्राइवेट कॉलेजेस का जब चुनाव करते हैं तो उस वक्त जैसे आप बता रहे हैं कि नहीं फ़ी का के बारे में पता कर लें या फिर फैकल्टीज़ कैसे हैं उसके बारे में पता कर लें, क्या एलुमनाई है आपका उसका पता कर लें।
जी। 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 जी।
लेकिन इसके अलावा कैसे लिस्ट कैसे बनाएं कि अलग, जैसे मान लीजिए मैं झारखंड में हूँ और मुझे किसी प्राइवेट कॉलेज को ऑप्ट करना है तो मुझे फिर क्या क्या प्रेफरेंस रखना पड़ेगा अपना जब हम प्राइवेट कॉलेज के लिए सोच रहे होंगे तो?
हम्म। जी। देखिए प्राइवेट कॉलेज के लिए आप सोच रहे हैं तो सबसे पहले तो पेरेंट्स का एक रोल होता है कि पेरेंट्स को प्लेस और मनी, ये दो चीज़ कि अगर किस प्लेस में हम भेज सकते हैं, कितना डिस्टेंस पे भेज सकते हैं, और दूसरा होता है कि कितना ईयरली फीस तक हम अफोर्ड कर सकते हैं, चाहे वो लोन लेके करें या खुद से करें। तो अगर ये आप प्रायोरिटी बना लें तो प्रायोरिटी पहले फर्स्ट प्रायोरिटी आपके सेट हो गया। दूसरी प्रायोरिटी होती है कि आप कितना डिस्टेंस भेज सकते हैं। अगर आप नज़दीक रखना चाहते हैं तो नज़दीक के शहर में दूसरे, जैसे अगर आप हमारे शहर में कॉलेजेस नहीं है, प्राइवेट कॉलेज एक ही कॉलेज है, तो अगर हमारे नियर बाई कोई है तो बिहार है या यूपी है, तो अगर यहाँ सेलेक्ट करना है तो यहाँ सबसे पहले देखना होगा कि कौन सा कॉलेज कितना पहले एस्टेब्लिशमेंट एस्टेब्लिशमेंट ईयर देखना पड़ेगा। उसके बाद देखना होगा कि अगर वहाँ पे पीजी की सीट्स भी हैं तो डेफिनेटली है कि अगर ये कोई भी कॉलेज अगर पीजी तक पहुँच चुका है तो डेफिनेटली उनकी पढ़ाई अच्छी होगी।
हम्म।
अब आते हैं सेकंड चीज़, सेकंड चीज़ फीस पर। अगर हमारा फीस और कॉलेज कितना पुराना है, एस्टेब्लिशमेंट ईयर, ये दोनों चीज़ मालूम हो जाए। और तीसरा चीज़ होता है फैकल्टी। तो फैकल्टी आपको इजी वे में उनके वेबसाइट पे जाएंगे तो सारे फैकल्टीज डिटेल्स मिल जाती है। और आजकल आज के डेट में सोशल मीडिया इतना ज़्यादा एक्टिव है कि आप इजी वे में किसी भी कॉलेज के वेबसाइट पे जाके कोई ना कोई रिलेटिव, फैमिली, फ्रेंड्स रहते हैं, आप पता कर सकते हैं उस कॉलेज के बारे में। इंडिविजुअल उनके लिए मालूम करना पड़ेगा, लेकिन अगर इंडिविजुअल नहीं करना करना चाहते हैं तो आप कुछ नहीं, एनएमसी के वेबसाइट पे जाएं, कॉलेज का एस्टेब्लिशमेंट ईयर देख लें, वहाँ से आप एक लिस्टिंग बना लें। दूसरा ट्यूशन फीस देख लें, हिडन चार्ज देख लें कि हमारे बजट में है कि नहीं, और कॉलेज अच्छा है, फिर सेलेक्ट कर सकते हैं।
हिडन चार्जेस क्या क्या होते हैं और ये कैसे पता चलेगा?
देखिए हिडन चार्जेस क्या होता है, एक तो कॉलेज अपने वेबसाइट पे लिख लिया कि सपोज मेरा ट्यूशन फीस दस लाख रुपए है, एग्जाम्पल पर एनम। उसके साथ आपका हॉस्टल है, सबको पता है कि हॉस्टल फीस लगना ही है। उसके अलावा आपको एग्जामिनेशन फीस है, उसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा डेवलपमेंट फीस है। तो कई कॉलेज डेवलपमेंट फीस, ये फीस, वो फीस, मिसलेनियस के नाम पे आपको दो तीन लाख रुपए एक्स्ट्रा ले लेते हैं। तो इनसे बचना चाहिए। इनसे बचने के लिए आपको पहले वही है कि स्टेट वाइज सेलेक्ट करना होगा कि कौन सा कॉलेज बेटर होगा।
अच्छा, अब जो गवर्नमेंट कॉलेज कॉलेजेस की बात होती है तो मोस्टली मतलब छः सौ से ज़्यादा स्कोर अगर है आपका तो गवर्नमेंट कॉलेज मिल रहा है, लेकिन झारखंड के स्टेट में जो कॉलेजेस हैं, चूँकि कॉलेज कम ही हैं और सीट्स कम हैं, तो ऐसे में यहाँ के बच्चों को क्या फोकस करना पड़ेगा ताकि आ, मतलब एक एक लमसम कट ऑफ क्या होगा जो इतना लाए तो लगेगा कि नहीं ठीक है हमको अच्छा कॉलेज मिल जाने वाला।
जी। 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 देखिए अगर हम बात करें झारखंड में, तो झारखंड में झारखंड के जो बच्चे हैं, चूँकि ये तो सब बच्चों को पता है कि 85 परसेंट सीट स्टेट कोटा का होता है गवर्नमेंट कॉलेजेज में और 15 percent seats all India quota का होता है। तो चूँकि झारखंड में चूँकि कॉलेज कम है, लेकिन यहाँ की कट ऑफ भी थोड़ी कम रहती है और स्टेट से अगर कंपेयर करेंगे तो तो अगर फॉर जनरल कैटेगरी का कोई बच्चा है 600 प्लस लेके आता है तो मान के चलिए कि उसको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की पूरी पॉसिबिलिटीज़ बनती है, दो चार पाँच मार्क्स ऊपर नीचे। और उसी तरह कैटेगरी वाइज है, अगर हम मान के चलें कि अगर हमारा मार्क्स 600 प्लस है तो फिर 100 परसेंट है कि हमको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। अगर एस टी एस सी में हम आते हैं, ओ बी सी का भी लगभग वही आप मान के चलें 600 के आसपास, एस टी एस सी में आते हैं थोड़ा डाउन आएगा, लेकिन डाउन कितना आएगा मान के चलिए अगर आपका मार्क्स 450 प्लस है तो आप सोच सकते हैं कि गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की पॉसिबिलिटीज़ है। और अगर उससे भी कम स्कोर आता है तो फिर आपके पास एक ही सिंगल कॉलेज है यहाँ पर। अब आपका अगर आपके चॉइस में है तो फिर आप उसको ऑप्ट कर सकते हैं, लेकिन वो कॉलेज में मैं समझता हूँ कि ज़्यादा स्कोर की ज़रूरत नहीं होती है, 250 प्लस है तो मे भी चांस है कि आपको सीट मिल जाएगी।
गढ़वा में।
हाँ, गढ़वा में।
और ये जो सिक्किम मणिपाल यूनिवर्सिटी का जो जमशेदपुर में कॉलेज है उसके लिए क्या है प्रोसेस?
जी जी, ये तो डीम्ड यूनिवर्सिटी हो गया। तो डीम्ड यूनिवर्सिटी का फिर आपको अलग से प्लान करना होगा, क्योंकि डीम्ड यूनिवर्सिटी की मोस्टली जितने भी कॉलेज उनके ट्यूशन फीस ज़्यादा है कुछ कॉलेज को छोड़ के। और सिक्किम मणिपाल, मणिपाल जो है, मणिपाल चूँकि टाटा मणिपाल जो हो गया तो कॉलेज बहुत अच्छा है, लेकिन इनकी जो ट्यूशन फीस है ये फोर इयर्स की फ़ीस लेते हैं और इनकी जो कट ऑफ जाएगी लगभग आप मान के चले 400 प्लस।
फोर हंड्रेड प्लस हो तभी जाकर ले सकते हैं।
जी जी
अच्छा, अब इंजीनियरिंग के बच्चों के लिए समझाइए कि जो बच्चे जेईई मेंस देते हैं या फिर जो बच्चे एडवांस दे रहे हैं तो उनको तो पता है कि एडवांस हमने अगर कर लिया अचीव तो हमको आईआईटी मिलना है, और जो बच्चे एडवांस नहीं कर पाए क्वालिफाई मेंस पे उनको डिपेंड करना है, तो उनकी काउंसलिंग के वक्त उनको क्या क्या ख्याल रखना चाहिए कि कैसे अच्छा कॉलेज मिल पाए?
जी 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 जी। देखिए उनको तो सबसे पहले तो ब्रांच ब्रांच है कि कौन सा ब्रांच हम लेंगे, बच्चा ये डिसाइड कर ले कि सीएस लेंगे, ईसी लेंगे, इलेक्ट्रिकल लेंगे, मैकेनिकल लेंगे, सिविल लेंगे। पहले अगर पर्टिकुलर ब्रांच डिसाइड कर लें, उसके बाद डिसाइड ये कर लें कि कॉलेज हमें जहाँ भी हमें जाना है प्राइवेट कॉलेज में ही अगर मिलना चाहिए हमें, गवर्नमेंट कॉलेज कहीं भी एनआईटी आईआईटी तो सवाल ही नहीं उठता, मान लीजिए कम स्कोर है तो।
तो अब बच्चे को स्टेट वाइज अगर आप बात करें तो जैसे अभी जो मैं देखता हूँ, जैसे वी I T हो गया, मणिपाल हो गया, या फिर अब कर्नाटका में कॉमेट के अलग से एग्जाम कंडक्ट करते हैं। अगर इन सब एग्जाम में अच्छे स्कोर आते हैं बच्चों को तो वहाँ आपको ये देखना चाहिए कि ब, ब, कौन सा कॉलेज कितना पुराना है, पहला। दूसरा क्राइटेरिया ये है कि अगर पुराना है प्लस हमारे बजट में आता है कि नहीं, क्योंकि उसकी भी ट्यूशन फीस कम नहीं होती है, तो वो तो ट्यूशन फीस पे। तीसरा चीज़ है प्लेसमेंट, कि उस कॉलेज में कैसा प्लेसमेंट है। तो आजकल हर कॉलेज के अगर वेबसाइट पे आप जाएंगे तो लगभग टेंटेटिव कुछ ना कुछ आपको पता चल जाता है, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट ईयर से आपको ये पता चल जाता है कॉलेज अगर ज़्यादा पुराना है तो डेफिनेटली आपको आ, ये होगा। और जो स्टेट्स हैं, मान के चलिए कर्नाटका है, महाराष्ट्र है, तो आपको एक हर कॉलेज के पाँच दस कॉलेज अच्छे होते हैं जहाँ नंबर ऑफ कॉलेजेस ज़्यादा हैं, तो उसमें से आपको एक लिस्ट बनानी होगी।
अच्छा, कई बार क्या होता है कि लोग ये सजेस्ट करते हैं कि ठीक है ब्रांच पे बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करो, कॉलेज कौन सा है, कि तुम आईआईटी खड़गपुर में पढ़ रहे हो कि आईआईटी बॉम्बे में पढ़ रहे हो, इसका फ़र्क है, या तुम बिट्स पिलानी में पढ़ रहे हो या मणिपाल में पढ़ रहे हो, इसका फ़र्क है।
जी जी जी।
और कई बार कहते हैं नहीं नहीं आप उस पर मत जाइए कि आप किस कैंपस में हैं, आप इस पर जाइए कि आपका ब्रांच कौन सा है, अगर आपके पास सीएस है तो आपके पास प्लेसमेंट के अच्छे ऑफर्स हैं। आप क्या सजेस्ट करते हैं बच्चों को?
हाँ देखिए, मेरा मेरा ये मानना है अगर बहुत अच्छे इंस्टीट्यूशन से सपोज कि आईआईटी और एनआईटी, अगर आप कोई भी ब्रांच अच्छा करते हैं, किसी भी सब्जेक्ट में आप महारत हासिल करना जिसको बोलते हैं, अगर आप किसी भी सब्जेक्ट में अच्छा करते हैं तो प्लेसमेंट की कोई प्रॉब्लम नहीं आती। प्रॉब्लम कब आती है? जब आप कॉलेज सेलेक्ट अच्छा नहीं करते हैं और वहाँ पे आप जा करके, चूँकि अभी का जो ट्रेंड है इस टाइम पर लोग सीएस को ज़्यादा फोकस करते हैं डेफिनेटली, और कॉलेज भी कोशिश करता है जो प्राइवेट कॉलेज है कि सीएस को ही ज़्यादा फोकस करें। लेकिन कुछ प्राइवेट कॉलेज और आ, कुछ गवर्नमेंट कॉलेज में ऐसे कॉलेज हैं जैसे मेरा है कि अगर किसी को सपोज आईआईटी दिल्ली मिल रहा हो, एग्जाम्पल मैंने एक दिया, वहाँ पे उसको सिविल मिल रहा हो और एक प्राइवेट कॉलेज में जाके सीएस मिल रहा हो, तो डेफिनेटली उसको आईआईटी दिल्ली लेना चाहिए, क्योंकि ऐसा नहीं है कि सिविल में स्कोप नहीं है। हमने माइंडसेट बना लिया है कि सिविल में स्कोप नहीं है, मेटलर्जी में स्कोप नहीं है, पॉलीमर में स्कोप नहीं है, सारे ब्रांच में स्कोप है। और जो जो ब्रांच मान के चले कि अगर कोई भी ब्रांच चल रहा है तो उसके एक्सपोजर तो मिलने ही मिलने हैं उनको, लेकिन बच्चों को ये लगता है सीएस है बस सिंगल, और उन, उन्होंने माइंडसेट सुन के सुना है, उनके बच्चे ने ये कर लिया, उनके बच्चे ने कहा देखिए इतना पैकेज है, इनके बच्चे का इतना पैकेज है, तो उस उन्होंने डिसाइड कर लिया हमको कंप्यूटर साइंस ही करना है।
<laughs> अब मेटलर्जी से सुंदर पिचाई का उदाहरण हमारे सामने है।
हाँ वही
अभी मैं कल देख रहा था कि कहीं पे उनका एक वीडियो छोटा सा दो तीन मिनट का, इसमें बता रहे थे चेन्नई से जब मैं चलता था ट्रेन भरी हुई ट्रेन में और खड़गपुर उतरने के लिए, तो वो दौर, और जब जब पहली बार फ्लाइट में चढ़े और मेरे फादर की जितनी तनख्वाह थी उससे ज़्यादा टिकट का प्राइस था, तो वो दौर अब जब वो सुंदर पिचाई हैं, दस दस सुंदर पिचाई हैं, तब का तो दोनों में फ़र्क है।
जी सही बात है। <laughs> जी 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 जी
जो मिडिल क्लास सोसाइटी है कि हम लोग जिस राज्य में हैं अधिकतर लोग सैलरी पे हैं या फिर वो खेती वगैरह करते हैं, जिन आमदनी काफ़ी कम है, तो आमदनी कम है और फिर भी बच्चे चाह रहे हैं कि वो मेडिकल में जाएं या फिर इंजीनियरिंग की तैयारी करें, तो ऐसे बच्चों के लिए भी रास्ता क्या होता है?
जी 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 जी।
क्या काउंसलर की उस वक्त जगह पे भूमिका काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है कि वो समझा पाएँ कि भैया कम पैसे में अच्छा कैसे कर पाएंगे?
जी देखिए, पैसा का रोल तब आता है जब आप ये सेलेक्ट करते हैं हमें प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में जाना हो, और ऐसा नहीं कि सारे प्राइवेट इंस्टीट्यूशन की ट्यूशन फीस बहुत ज़्यादा होती है। और अगर कोई पेरेंट्स जिनके पास रियली फाइनेंशियल प्रॉब्लम है तो बच्चे को भी कोशिश करना चाहिए कि बेस्ट से कर पाए। और अपने स्टेट में भी, हर स्टेट में गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज भी होते हैं और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज भी होते हैं। तो क्या है कि आपको कोशिश ये करना चाहिए कि अगर मान के चलिए आपके स्टेट में जो गवर्नमेंट कॉलेज है अगर वहाँ पे मिल जाए अच्छा ब्रांच, अच्छा ब्रांच इन the sense कि अब देखना ये भी पड़ेगा कुछ कुछ कॉलेजेज ऐसे हैं जिनके पास फैकल्टी अच्छी नहीं है, तो वहाँ पे आपको लेके भी अच्छा नहीं कर पाओ, सीएस भी लोगे तो नहीं अच्छा होगा। अगर उसकी फैकल्टी सिविल में अच्छा है तो सिविल में आप अच्छा करेंगे, क्योंकि उनके पास फाइनेंशियल भी दिक्कत है तो आपको कहीं ना कहीं अगर दूर आप भेजते हो बच्चे को तो थोड़ा बहुत बैंक की फैसिलिटीज़ की बेनिफिट आपको लेनी पड़ेगी। और मैं समझता हूँ कि आज के दौर में अगर आप अच्छे इंस्टीट्यूशन जो भी हैं वो वहाँ पे लोन मिलना बहुत आसान है और आसानी से लेकर के बच्चे को पढ़ाया जा सकता है। उसके लिए मॉरली परेशान होने की ज़रूरत नहीं है पेरेंट्स को कि हम नहीं पढ़ा पाएंगे बच्चे को। और बच्चे को भी कोशिश ये करना चाहिए अगर पेरेंट्स के पास कम सैलरीड कम है या गवर्नमेंट सैलरीड में है या फिर किसान है, फार्मर्स हैं, हम इतना एफर्ट नहीं कर सकते हैं, तो उनको प्रयास ये करना चाहिए कि थोड़ा ज़्यादा मेहनत करें और अच्छे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में नहीं हो जाए हो जाए सिलेक्शन हमारा, और नहीं होता है तो फिर प्राइवेट में जहाँ मिनिमम फीस है, जैसे आप कर्नाटका वगैरह में देखेंगे तो वहाँ पे कम फीस में पढ़ाई हो जाती है और फैकल्टीज भी अच्छी है।
और फैकल्टीज अच्छे हैं और प्लेसमेंट भी ठीक ठाक हो जाता है।
हाँ हाँ
अच्छा, एक चीज़ समझाइए कि जब मेडिकल की तैयारी बच्चे कर रहे होते हैं
जी। जी।
टेंथ के या टेंथ से कुछ साल पहले से ही कि ठीक है वो चार साल में हमने कर लिया नीट का, कई बार क्या होता है कि एक जगह पे दुविधा होती है कि इस बार स्कोर, जैसे जो मिडिल क्लास पेरेंट्स वो कहते हैं कि ठीक है ठीक है तुम्हारा छः सौ बारह है ना जी, ये मिल रहा है ना, तुम इसमें पी एम सी एच ले लो, एक मतलब मैं ऐसे उदाहरण नाम मैं एक्स कॉलेज ले लो, वाई के लिए इंतज़ार मत करो।
जी। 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 हम्म हम्म
और बच्चा कहता है नहीं वाई के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा, एक साल वेट कर लेंगे पापा तो हम वाई क्या हम इससे बेहतर कॉलेज ले सकते हैं। वैसे में बच्चों को क्या सजेस्ट करते हैं, क्या करना चाहिए? वो वो रोकें अपना साल, इंतज़ार करें एक साल दोबारा अपीयर हों, या जो मिल रहा है उसमें चले जाएं?
देखिए, मेरा सलाह ये रहेगा अगर किसी बच्चे को गवर्नमेंट कॉलेज मिल रहा हो, प्राइवेट मिल रहा हो तो और बच्चे का कॉन्फिडेंस ज़्यादा है, ईयर लूज नहीं करना चाहता हो, अगर अपेयरिंग है तो फिर चलेगा, वेट कर सकते हैं। लेकिन गवर्नमेंट कॉलेज कहीं भी मिल रहा हो तो बेसिक एमबीबीएस का एक बेसिक एजुकेशन है, ग्रेजुएशन है वो, तो आप कहीं से भी करो तो ऐसा नहीं कि पीएमसीएच में अलग पढ़ाएंगे और एनएमसीएच में अलग पढ़ाएंगे, रिम्स में अलग पढ़ाएंगे, एकेडमिक्स लगभग सब कुछ सेम होता है। तो आपको एक तो गवर्नमेंट कॉलेज मिल गया, नेक्स्ट ईयर के एग्जाम में पैटर्न बदल सकता है, एग्जाम में पैटर्न बदल जाए, एग्जाम कैसे आए, हो सकता है कि आप और कम नंबर ले आओ, ज़्यादा भी ला सकते हैं। तो वैसी परिस्थिति में मेरा ये मानना है अगर गवर्नमेंट कॉलेज किसी को मिल रहा है तो ऑप्ट कर लेना चाहिए।
तो उसको जाना चाहिए। चलिए अब सब दो मिनट से भी कम समय हमारे पास है, मेरा कोई सवाल नहीं है, कुछ हम लोग की बातचीत में जो बातें नहीं पूछ पाए हों और बताना ज़रूरी हो तो प्लीज़ बताइए।
जी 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 आ, सबसे पहले तो मैं पेरेंट्स और स्टूडेंट को ये कहूँगा कि अगर जिन्होंने नीट का एप्लीकेशन अभी चल रहा है, जिन्होंने भी अप्लाई नहीं किया अच्छे से अप्लाई कर लें। और अप्लाई करने में कई परेशानियाँ हैं, जैसे अभी आधार कार्ड मस्ट है अपडेट होना, तो ये सब करा लें और अप्लाई कर लें। दूसरी चीज़, बच्चे का प्लस टू और ये जो अपेयरिंग बच्चे हैं उनको कोऑर्डिनेशन बिछाने बिठाने के लिए बच्चे को एंजाइटी फील ना करें, पेरेंट्स भी कूल रहें, बच्चे भी कूल रहें, सोशल मीडिया से दूर रहें जितना हो सके और अच्छे से प्रिपरेशन करें जिससे कि आपका एग्ज़ाम बेहतर हो। और इंजीनियरिंग के बच्चों के लिए वही कहूँगा, अभी ब्रांच का सिलेक्शन बाद में सोचें, सबसे पहले एग्ज़ाम दें जिससे बेस्ट से बेस्ट हो सके, बाद में कॉलेज इंस्टीट्यूशन का भी आप प्लान कर सकते हैं आफ्टर रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट।
चलिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे पूरी उम्मीद है कि जो बच्चे हमारा कार्यक्रम देख रहे होंगे या जो पेरेंट्स इस कार्यक्रम को देख रहे होंगे उनको हमारी बातचीत से फ़ायदा हुआ होगा। और परीक्षाओं का मौसम है, तनाव नहीं लेना है, अच्छे से परीक्षा देना है और अपना टारगेट अचीव करना है। मुझे इस कार्यक्रम को रोकने की अब इजाज़त दे दीजिए। अगले सप्ताह आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।